कि एक कम बढ़ियां वाईशा कि साथियों आशे ही पनाया करो खाया करो मौ जय वाईशा खाने में तो करिसे आप लोग उम्मीद है सब लोग होंगे हमारे नए विलोग में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है दोस्तों और गाड़ी अवारी लेट लोड और पाई थी र श्राबा की तरफ पहुंचेंगे और दिन ही दिन में चलेंगे चलिएगा हमारा टाइम जादा हो गया है तो हम अभी बजार से थोड़ा बजार पड़ाता आगे तो बहां से हम चिकन लेके आये हैं और सामान भी थोड़ा खतम हो गया था तो चिकन बगरा बनाएंगे तो सब लेके हमने दरलिया बस एक जगए देखेंगे कि बढ़िया ठंडी जगए कहां पर पड़ेगी तो बहां पर बनाएंगे क्योंकि टाइम दस बच चुके हैं और पहुंचते जब जगा बगरा देगे तो ग्यारा बच जाएंगे दोस्तों तो चलिएगा आगे चलते हैं और देखते हैं जगए फिर बनाते हैं आगे प्यारे सातियों आज हमने आपको बताया था कि चिकन बगएरा लेके आ गए हैं देखो चिकन बो रखा हुआ है तिमाटर भी कट गए हैं प्याज और लैसुन बगएरा अद्रग गएर सब बूज रहे हैं सब चीज रेडी हो हमारी तयारी चल लगी है देखिएगा बोजनेट अब बस ब्राउन कलर हो जाता है तब हम लोग मसाला इसमें डालेंगे आइड करेंगे क्योंकि अभी ब्राउन कलर का हुआ नहीं कुछ कम है अभी थोड़ा तो बही कर रहे हैं दोस्तों क्योंकि टाइम भी ज्यादा हो ग चिकन करी बने चिकन यह रखा हुआ है तो प्यारे साथियों हमारा टिमाटर वगेरा सब बुनके रेडी हो गया है अब हम क्या करेंगे इसके बाद डालेंगे चिकन यह रहा देखो दोस्तों चिकन साफ हो गया अगिदम फ्रेस कर दिया आमने दोदाके रेडी है बस आब इसमें हम डालेंगे यह है लेकपीश व्राइटी यह लेकपीश एक एक करके डालेंगे उसको चलाते भी रहेंगे जिससे की लंग ना जाए इसको चलाते भी रहेंगे साथ में यह देखिएगा हमारा चिकन पढ़ चुका है चिकन हमारा पढ़ गया है दोस्को अब हम इसको चलाएंगे और इसमें थोड़ा सा पानी छोड़ देंगे जिससे की हमको तरी थोड़ी चाहिए ठीके दोस्को बनने के बाद फिर हम बताते हैं आपको दिखाते हैं कैसा बना है तैयार हूं गया एक दम बहुत ही मस्त बना अब खाके देखते हैं चेश्ट करते हैं कैसा बना है एक कम बढ़िया वाईशा आप सातियों आशे ही बनाया करो खाया करो माँ जय वाईशा फाने में यह है बनारस इसको बनारस बोलते रही है लाइटे बें हैं कासी नंगरी दोस्तों देखिए हम कुल के ऊपर चल रहे हैं और पहाड़िया मंडी में जाएंगे पहाड़िया मंडी में जिस किसी भाई को जाना हो तो यह ब्लॉक देख ले हम रास्ता बता देंगे उसको बावतपुर से यह सीधा रास्ता आ रहा है कहीं यह जो एरपोर्ट बावतपुर है वहां से सीधा ही रस्ता चला रहा है कहीं भी नहीं मुड़ना है आप लोगों को और आगे हम आपको बताएंगे कहां से मुड़ना है सीरे पहुंचे के मंडी में झाप लोगों के इसके हमारे हम आपको बताएंगे इसके हुआ है